हेलो स्टूडेंट आप लोग सभी कैसे हो? आज मैं आप लोगों का हिंदी का क्लास लेने जा रही हूँ। आज के पहले मैंने आप लोगों को चैप्टर फाइव पढ़ाया था। आज मैं आप लोगों का नेक्स्ट चैप्टर चैप्टर सेवन दिया, पढ़ाने जा रही हूँ। तो ये प्रदूषण राक्षस पर एक चैप्टर का नाम है। तो इसमें आप लोग को, जैसे आप लोग को नाम से ये आप लोग को ये पता चलता है कि प्रदूषण का मतलब होता है पॉल्यूशन। तो पॉल्यूशन का प्रभाव आप लोग सभी जानते हो किस तरह से हो रहा है। तो पॉल्यूशन क्या है, प्रदूषण क्या है, ये सभी नाव मानव निर्मित है। मानव के द्वारा ही ये उत्पत्ति किया गया है। जिस प्रकार से हम लोग चारों तरफ़ जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण, ठीक है, ये सभी प्रदूषण से जो जो प्रकृति पे प्रभाव पड़ता है, इसका कितना भयावह परिणाम होता है हम लोग सभी जानते हैं। तो तो ये जो प्रदूषण है, ये प्रकृति के वृक्षों को, बादल, पृथ्वी सभी को बहुत ही ज़्यादा ये हानि पहुंचाते हैं। तो ये जो है, ये जो आप लोग का जो ये चैप्टर है, इसमें आप लोग को ये प्रदूषण राक्षस एक नाटक के रूप से प्रस्तुत किया गया है। तो ये आप लोग को इसमें बताया गया है कि जब जंगल में या फिर किसी जब पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो किस तरह से पेड़ पौधे इससे प्रभावित होते हैं। तो ये एक नाटकीय रूप से प्रस्तुत किया गया है। तो आज मैं आप लोगों को ये चैप्टर पढ़ाने जा रही हूँ। तो आप लोग सभी अपना किताब में देखिए चैप्टर नंबर सेवन प्रदूषण, चैप्टर सेवन प्रदूषण राक्षस, ठीक है। ये पेज नंबर फोर्टी एट है, सभी आप लोग इसको निकाल के देखिए। पात्र परिचय, जैसे मैंने आप लोग कहा ये नाटकीय रूप से प्रस्तुत किया गया है। तो जिसमें इसमें है पात्र, पात्र कौन कौन से हैं? नीम का पौधा, आम का पौधा, धरती, बादल, कोयल, प्रदूषण, राक्षस, बरगद। तो ये सभी है पात्र जो ये आपको इसमें जो नाटकीय रूप से प्रस्तुत किया है, तो ये सभी मेन कैरेक्टर है, ठीक है। तो आप पहला क्या है इसमें, जैसे नाटक में होता है, दूर से एक भयानक सी आवाज आ रही है, मैं खा जाऊंगा, किसी को नहीं छोड़ूंगा, सबको खा जाऊंगा, ठीक है। ये आपके पीछे से एक से आवाज आ रही है। नीम का पौधा सहमते हुए, तभी क्या होता है, जो नीम का पौधा वो सहमते हैं यानी डरते हुए, अमू भैया ये डरावनी आवाजें कहाँ से आ रही है, मुझे तो बड़ा डर लग रहा है। तो नीम का पौधा डरते हुए कहता है कि अरे ये आवाजें कहाँ से आ रही है, मुझे मैं तो बहुत डर रहा हूँ, मुझे डर लग रहा है। आम का पौधा चिंतित होकर, यह तो पता नहीं, लेकिन आवाजें हैं बड़ी डरावनी, लगता है कोई खलनायक चीख रहा है, ठीक है। तो जो जो उसके उसके साथी था आम का पौधा, वो अपना चिंता प्रकट करते हुए कहता है कि ये आवाजें बहुत ही डरावनी है, जैसे कोई तो खलनायक की खलनायक जैसे चीख रहा है।
तो नीम का पौधा, नीम का पौधा है, बिलाप करते हुए कहता है, बिलाप यानी दुख प्रकट करते हुए, मुझे तो इसके इरादे अच्छे नहीं लग रहे हैं। नीम का पौधा बोलता है, ये जो भी है, जिसकी भी आवाज़ें आ रही है, इसके जो इरादे बिल्कुल ही अच्छे नहीं हैं। आम का पौधा दिलासा देते हुए, अरे तुम रोना धोना बंद करो, मैं अभी पता लगाता हूँ। तो आम का पौधा क्या बोलता है, ठीक है, तुम इतना डरो नहीं, अब रोना बंद करो, मैं देखता हूँ ये आवाज़ें कहाँ से आ रही है। फिर आम का पौधा, कोयल दीदी कोयल दीदी, तुम ये आवाज़ सुन रहे हो, किसकी है, बड़ी भयानक है। तो आम के पौधा जो पास में जो कोयल बैठी थी, तो उससे पूछ रहे पूछ रहा है कि ये आवाज़ें तुम्हें पता है कहाँ से आ रही है और किसकी है। कोयल ने कहा, हाँ सुन रही हूँ, ये आवाज़ दुष्ट प्रदूषण राक्षस की है। अभी वो पास के जंगल को चट कर रहा है, थोड़ी देर बाद यहाँ पहुँचता ही होगा। तो कोयल क्या कहती है कि ये जो आवाज़ जो तुम लोग सुन रहे हो, ये किसी और की नहीं बल्कि प्रदूषण की है, जो कि सभी को निगल जा रही है और वो पास ही जंगल में, मतलब वो पास के जंगल में जो वृक्ष है सभी को वो नष्ट कर रही है। थोड़ी देर बाद पहुँचते पहुँचता ही होगा। नीम का पौधा भयभीत होकर, अरे बाप रे, राक्षस क्या वो सींग वाला है, भयानक चेहरा और बड़े बड़े दांत वाला। तभी नीम का पौधा क्या कहता है, वो डरते हुए कहता है, तो क्या वो राक्षस का सींग वाला है, जिसकी जैसे कि आप लोग जानते हो राक्षस का चेहरा बहुत ही भयावह होता है, हाँ, उसके बड़े सींग होते हैं, भयानक चेहरा और बड़े बड़े दांत, जैसे कि आप लोग देखे हो जिस तरह बहुत सारे नाटक में, ठीक है, आप लोग देखे हो कि किस तरह से राक्षस को दिखाया गया है। तो इसीलिए नीम का पौधा के वो देखने में कैसा है। कोयल कहता है, राक्षस तो राक्षस होता है, भला वह सुंदर कैसे हो सकता है। राक्षस तो राक्षस ही होता है, वो कभी सुंदर नहीं हो सकता है। आम का पौधा, क्या वो हमें भी खा जाएगा? आम का पौधा क्या कहता है, क्या वो हमें भी खा जाएगा? कोयल राक्षस को नहीं बख्शता, वो सबको निगल जाता है। कोयल क्या कहता है कि राक्षस बहुत ही निर्दयी होता है, वो किसी को नहीं बख्शता है, वो सबको निगल जाता है। नीम, तुमको भी? फिर नीम क्या कहता है, कोयल से कहते है क्या वो तुम्हें भी निकल जाएगा? कोयल, मैं क्या उसकी मौसी लगती हूँ? मैं तो अपनी जान बचाने के लिए यहाँ से भाग जाऊँगी, लेकिन तुम तो भाग ही नहीं सकते, तुम्हारे जड़े तो धरती के अंदर जो है। तो कोयल क्या कहती है कि हाँ, वो मुझे भी निगल जाएगा, लेकिन फिर भी तो मैं तो एक जगह से दूसरे जगह जा सकती हूँ, लेकिन तुम तो कहीं नहीं जा सकते, तुम्हारी जड़ें तो धरती के अंदर है, इसलिए तुम अपनी जगह से नहीं हिल सकते। नीम उदास होकर, इसका मतलब हमारा अंत निकट है। तो नीम क्या कहता है, वो बहुत ही उदास होकर क्या कहता है, यानी अब हम नहीं बचेंगे और हमारा अंत हो जाएगा। अब क्या होगा बड़े भैया? तो फिर नीम क्या कहता है कि अब क्या होगा, क्या होगा बड़े भैया? अब नींद भी नीम चिंतित होकर कहता है आम के पौधे को कि अब क्या होगा। आम का पौधा, अब मैं क्या करूँ? मुझे कुछ उपाय नहीं रहा है। अपनी माँ धरती और पिता बादल को पुकारते हैं, शायद वे कुछ कर पाए। आम का पौधा वो भी बहुत भयभीत हो गया और वो कहता मुझे कुछ उपाय नहीं सूझ रहा है तो तो मैं अपनी माँ धरती और पिता बादल को पुकारता हूँ, शायद उसे ही कुछ कर पाए। तो इस तरह से मैंने आप लोग को ये पाठ यहाँ तो आज आप लोग यहीं तक पर नेक्स्ट क्लास में मैं बाकी का अध्याय आपको पढ़ाऊँगी। तो इसमें आप लोग का पता चल गया है, इसमें क्या कहा, जैसे कि मैंने कहा गया कि इस पाठ को एक नाटकीय रूप से प्रस्तुत किया गया है तो इसमें कुछ कैरेक्टर हैं, ठीक है? वो कैरेक्टर आपस में वार्तालाप करते हैं कि किस तरह से प्रदूषण जब आता है तो सभी को नष्ट कर देता है। तो मैं इसका बाकी का अध्याय आपको बाद में पढ़ाऊँगी। तो मैं आपको फिर जीवन मूल्य के बारे में कुछ बताना चाह रही हूँ। इसमें जो जीवन मूल्य आपको दिया हुआ है किताब में, जैसे यहाँ पर है पर्यावरण। तो जीवन मूल्य के बारे में बताने जा रही हूँ। पर्यावरण के प्रति जागरूकता। तो पर्यावरण के प्रति यानी हम लोग, हमें आपको हमेशा याद रखना चाहिए कि आपका जो पर्यावरण है उसकी सुरक्षा करने का दायित्व हम सभी का है। तो उसके प्रति आपको हमेशा सतर्क रहना पड़ेगा और अपने पर्यावरण की रक्षा करना पड़ेगा। आपको यह ध्यान रखना है कि किसी भी तरह से आप पर्यावरण में प्रदूषण ना होने दें, यानी चारों तरफ़ आपको स्वच्छ रखना है। फिर है दूसरा, अन्याय का खात्मा होगा यह विश्वास, अर्थात अन्याय का अवश्य ही खत्म होगा। तो आज मैं आप लोगों को कुछ शब्द, जैसे कि मैंने आप लोगों को पहले भी कहा है कि जब भी आप लोग कोई चैप्टर पढ़े, कोई भी कहानी पढ़े या फिर कविता पढ़े हैं, तो आप लोग को जो भी कोई मीनिंग आप लोग को शब्दों का अर्थ समझने में दिक्कत हो तो उसका आप लोग अर्थ अवश्य ही लिखें। तो इसमें जो किताब के लिए कुछ अर्थ है जो मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ, शब्दार्थ में बताने जा रही हूँ। पहला है आपका भयानक। तो भयानक का क्या होगा अर्थ? डरावना। फिर है आपका चिंतित। चिंतित का अर्थ क्या होता है? परेशान। अच्छा, आप लोग और एक जो चीज खलनायक जो आप लोग कहते हैं, जैसे आप लोग जानते हैं विलन जो होते हैं, खलनायक का मतलब विलन होता है, ठीक है। फिर है आपका बख्शना, छोड़ना, फिर निकट, पास। ठीक है? तो ये सारे कुछ शब्दार्थ है जो आप लोग को याद रखना है। ठीक है? इस तरह से आप लोग चैप्टर को पढ़ सकते हैं। जब भी कोई आप लोग पढ़ोगे, अगर किसी भी शब्द का अर्थ समझ में ना आए तो उसको अंडरलाइन करके आप लोग किताब में या फिर किसी कॉपी में लिख सकते हैं। तो बच्चों, आशा करती हूँ आप लोग को ये जो चैप्टर समझ में आ रहा होगा। तो मैं इसका नेक्स्ट जो पार्ट है, मैं नेक्स्ट क्लास में बताऊँगी। तो आज का मैं क्लास यही समाप्त करती हूँ। धन्यवाद।